इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सरस्वती पूजा स्पेशल रेसिपी पूरे कड़ी भात कम्बो पैक, जिसमें आपको पकौड़ा कड़ी मिलेगा, साथ में आलू भाजी और आलू का चोखा, वो भी पूरे बिहारी स्टाइल में। तो चलिए बनाते हैं। नमस्कार दर्शकों, GharKazaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। तो सबसे पहले हम घोल की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप खट्टा दही लिया है और इसी के साथ मैं यहाँ पर लूँगी आधा कप बेसन। अगर आप गाढ़ी कढ़ी बनाना चाहते हैं तो एक कप बेसन लीजिएगा और अगर आप पतली कढ़ी बनाना चाहते हैं तो आधा कप बेसन। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और दही खट्टा ही लीजिएगा क्योंकि खट्टी दही की कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो हल्दी, जीरा पाउडर, गोलकी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, सॉल्ट टू टेस्ट और अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर हम इसे एक गिलास पानी लेकर इसे मिक्स कर लेंगे और इसे इस तरह से मिक्स करिएगा ताकि गुठली ना रहे। या फिर आप चाहें तो आप इसे दही को पहले मिक्सर जार में भी एक बार ग्राइंड कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स मिक्स आज की रेसिपी और आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होगी। आप बिना स्किप किए और मेरी वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा। तो ये अब रेडी हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। फिर हम पकौड़े की तैयारी कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर एक बर्तन लूँ और उसमें ऐड कर देंगे एक कप बेसन और साथ में ही थोड़े थोड़े पानी डालकर इसे फेंटना है। इसे जब तक फेंटना है जब तक इसका कलर भी चेंज हो जाए और फिर हम इसे पानी में डुबोएं तो ये ऊपर आ जाए। और मैंने इसकी वीडियो अपलोड की हुई हूँ अपने चैनल पर, आप चाहते हो देखना तो आई बटन पर क्लिक कीजिएगा। तो देखिए ये कितना स्मूथ भी हो चुका है। अब मैं आपको टेस्ट करके भी दिखा देती हूँ पानी में डिप कर कर। तो देखिए ये पानी में डाले तो ये ऊपर आ गया। इससे हमारे पकौड़े बहुत ही फूले फूले बनेंगे। फिर हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। तो मसालों में हल्दी और काली मिर्च और थोड़ा सा सॉल्ट और अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे।
ये भी हो गया। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। फिर हम आगे का प्रिपरेशन करते हैं। तो मैं यहाँ पर आलू का भुजिया बनाऊंगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पतला पतला स्लाइस में आलू को कट कर लिया है और इसे दो चार पानी से धो लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। तेल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च और साथ में ऐड कर देंगे धनिया के पत्ते। मैं चोखा की तैयारी कर रही हूँ और इसे हम कुक करेंगे एक दो मिनट के लिए। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन पेस्ट, या फिर आप लहसुन को थोड़ा कुचल कर भी डाल सकते हो और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट और साथ में ऐड कर देंगे काली मिर्च पाउडर। इसे हम एक दो मिनट कुक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू और इसे मैश करेंगे और हाई फ्लेम पर हम इसे कुक करेंगे दो से पाँच मिनट के लिए। सरस्वती पूजा में पूरा वातावरण पीला पीला रहता है, तो इस दिन अगर आप अपने घर पर पीली कढ़ी और पीले चोखे, पीले आलू के भुजिए बनाओगे तो आपका मन भी बहुत ही अच्छा रहेगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार अपने घर पे। तो लीजिए, अब ये भी तैयार हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम आलू की भुजिया बना लेते हैं। तो उसी पैन में ऐड करेंगे ऑयल और तेल को हल्का गर्म होने देंगे। इसी तेल में हम पहले पकौड़ी को छान लेते हैं ताकि समय भी कम लगे और बर्तन भी कम गंदे हो। देखिए कितना अच्छी तरह से पकौड़े खिले हैं। और इसे मीडियम फ्लेम पर ही कुक करिएगा। अगर आप हाई फ्लेम पर कुक करिएगा तो वो इतनी अच्छी तरह से फूले फूले नहीं बन पाएंगे। जब आप इसे एक बार पलट दीजिए तब फ्लेम को हाई कर दीजिए और इसे कुरकुरे होने तक तलिए। तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका और ये कुरकुरे भी हो चुके हैं। अब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। इसी तरह से बाकी को भी हम निकाल लेते हैं।
इसका कलर भी कितना सुंदर लग रहा है, मुझे तो मन कर रहा है अभी ही खाने को, पर अभी वेट करेंगे नहीं तो ये सारा ख़त्म हो जाएगा। फिर हम इसी ऑयल में ऐड कर देंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और साथ में पचफोरन। अब मैं आलू भुजिया की तैयारी कर रही हूँ। जब ये दोनों चटकने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू और इसे हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। आप भुजिया को हमेशा हाई फ्लेम पर ही कुक करिएगा। एक दो मिनट कुक करने के बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, साथ में जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और लहसुन, और इसे हम एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। और जैसे जैसे ये अपना कलर चेंज करेगा या मतलब पकने लगेगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट। सॉल्ट को आप हमेशा लास्ट में ही ऐड करिएगा भुजिया में, नहीं तो वो चिपक जाते हैं। अब इसे हाई फ्लेम पर एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे या फिर इसे पकने तक हम कुक करेंगे। तो लीजिए भुजिया भी तैयार हो चुकी है। अब हम इसे साइड में निकाल के रख देते हैं एक प्लेट में। अब भुजिया भी तैयार हो गई, चोखा भी तैयार हो गया। अब हम बना लेते हैं कढ़ी। तो उसी पैन में हम ऐड करेंगे तेल और इसे गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे जीरा, साबुत और राई के दाने, फिर दो तेज पत्ते और एक सूखी लाल मिर्च। उसे तोड़ के डालिएगा ताकि बीज बाहर निकले तो ये भी इसका फ्लेवर आए। फिर हम इसे एक दो मिनट के लिए खुशबू आने तक कुक करेंगे और फिर हम ऐड कर देंगे घोल को। जो बचे हुए घोल हैं उसमें भी हम थोड़ा से पानी ऐड कर कर इसमें मिक्स कर देंगे। उसे हमें वेस्ट क्यों करना, और वैसे भी घरेलू खाने में कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होता। इसे हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे या फिर उबाल आने तक कुक करेंगे। और जब इसमें उबाल आ जाए तब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे पकौड़े। पकौड़े आप इसी स्टेज पे इसमें ऐड करिएगा ताकि ये कढ़ी अपना एब्जॉर्बेशन इसमें ऐड कर सके और हमारे पकौड़े थोड़े फूले फूले बने और थोड़े सॉफ्ट भी। और हम इसे टाइम टू टाइम चलाते रहेंगे या फिर हम इसमें कलसी ऐड कर देंगे ना तो कितना भी उबल जाए बाहर नहीं आएगा। ये ट्रिक आजमा के देखिएगा। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे होममेड करी मसाला। इससे ना कढ़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें उबाल आने देंगे।
देखिए इसमें उबाल आ चुका है और मैं कढ़ी की कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। कढ़ी देखिए, बिहारी कढ़ी इतना ही पतला होता है कि वो भात में आए ना तो हाथों में चिपके ना और भात में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब हम इसे एक दो मिनट और कुक करेंगे, फिर हम गैस को बंद कर देंगे। और यहाँ पे देखिए चावल भी रेडी हो चुका है। आज तो मज़ा ही आ जाएगा कढ़ी भात खाकर, मुझे भी और मेरे फैमिली को भी। तो यहाँ पर सब चीज़ें तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। और साथ में आलू भुजिया और आलू चोखा। आप ये चोखा रोटी में भर के खाइए, बहुत मज़ा आएगा। अब हम इसकी थोड़ी कलाकारी भी कर लेते हैं। वाह सुपर! तो देखिए कढ़ी कितना अच्छा है और इसके पकौड़े को देखिए पूरे गुब्बारे की तरह फूला हुआ और कितना सॉफ्ट भी। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और इसे शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में और रिलेटिव में। और आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर ही जाइएगा और बेल आइकन को प्रेस कर कर। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.